हेलो एवरीवन, नमस्ते। आप लोगों का दोबारा स्वागत है हमारे इस प्लेलिस्ट में जिसका नाम है object oriented programming with C plus plus. और हमने दो यूनिट्स कंप्लीट कर दिए हैं, हमने ऑब्जेक्ट्स और क्लासेस के बारे में पढ़ लिया है, हमने बेसिक्स OOPs के कॉन्सेप्ट्स कवर कर लिए हैं। और अब इस बार हम बात करेंगे Constructors और Destructors की। आपने मुझे सुना ही होगा Constructor और डिस्ट्रक्टर वर्ड्स को पहले भी यूज़ करते समय, और अब हम इनको पढ़ने वाले हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्लासेस में, ठीक है। क्योंकि क्लासेस के एग्जिस्टेंस और या हम कह सकते हैं क्लासेस के ऑब्जेक्ट्स की एग्जिस्टेंस और उनकी डिस्ट्रक्शन, इन दोनों, ये दोनों ही कंट्रोल करते हैं। और नाम से आप बता भी सकते हैं कौन सी कंस्ट्रक्शन पे ध्यान देता है और कौन सा डिस्ट्रक्शन पे, ठीक है। तो ये इंट्रोडक्टरी वीडियो है Constructors के ऊपर, ठीक है। सो Constructors होते क्या हैं, जैसे आप यहाँ गिफ्ट में देख सकते हैं जी I F में कि यहाँ कंस्ट्रक्शन हो रही है ब्लॉक से, अगर आपने बचपन में खेले हो तो। तो Constructor होते क्या, डेफिनेशन पर ध्यान देते हैं। A member function with the same name as its class is called constructor and it is used to initialize the object of that class type with a legal initials. Uh, so constructor क्या करता है, जैसे इसका नाम ही है कि वो कंस्ट्रक्शन में हेल्प करता है। किसकी कंस्ट्रक्शन में हेल्प करता है? हेल्प करता है ऑब्जेक्ट्स की कंस्ट्रक्शन में। जो भी हमारा ऑब्जेक्ट होता है क्लास का, जो भी हम इनिशियलाइज करते हैं उसको कंस्ट्रक्ट करने में मदद करता है, ठीक है। और हमें ये क्यों चाहिए, इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हम फिर से प्रोग्राम पे जाते हैं। तो हम यहाँ प्रोग्राम खोला हमने और ये वही क्लास है, रेक्टेंगल क्लास जो हम पिछले सारे लेसन्स में यूज़ करते आ रहे हैं। तो Constructor को समझाने के लिए पहली बात, Constructor होता क्या है। सो, पहले हम बात करते हैं एरेज की। देखो एरेज होती है, जैसे ए हमारी एरे हो गई, ठीक है, इसके तीन मेंबर्स हैं, तो हम इसको एक ही लाइन में इनिशियलाइज कर देते हैं। जैसे हम वैल्यू दे दी वन फाइव सिक्स दे दी मैंने वैल्यू, ठीक है। तो हम इसको एक ही वैल्यू में इनिशियलाइज भी कर सकते हैं, डिक्लेयर भी कर सकते हैं। पर जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं क्लासेस के, उनके लिए ये सब फिजिबल नहीं है, हम ऐसा नहीं कर सकते। हम क्या करते हैं इंस्टेड, हम करते हैं कि एक म्यूटेटर बनाते हैं, फिर उस म्यूटेटर से हम उन हम उस म्यूटेटर को कॉल करते हैं ऑब्जेक्ट्स को डिक्लेयर करने के लिए। पर हमारे पास कुछ चारा नहीं है कि हम बाय डिफ़ॉल्ट ही क्या कहते हैं कि ऐसा कुछ कर सकें ऑब्जेक्ट्स के साथ क्लासेस। हमारे पास ये ऑप्शन नहीं है कि हम ऐसा कुछ कर सकें क्लासेस के ऑब्जेक्ट्स के साथ, या जब भी हम एक ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करें तो हमारे पास कुछ ऐसा पावर हो कि हम शुरुआत में इनिशियल कर दें, इनिशियलाइज कर दें। ऐसा हम सेम स्ट्रक्चर के साथ भी पॉसिबल है कि हमने कोई स्ट्रक्चर बनाया, उसके दो वेरिएबल है सपोज, तो उसको भी हम इसी तरह इनिशियलाइज कर सकते हैं। बट क्लासेस में हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो क्लासेस में ऐसा करने के लिए हमारे पास जो टूल है वो है Constructor. हम क्या यूज़ करते हैं, Constructor. Constructor क्या, क्या करेगा, कंस्ट्रक्ट करेगा हमारे ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं। और Constructor का नाम है क्या, Constructor. Constructor एक मेंबर फंक्शन है, और मेंबर फंक्शन कौन सा मेंबर फंक्शन है, उसका नाम सेम है क्लास नेम के साथ, ठीक है। तो और ये है हमारे पॉइंट्स जो हमें ध्यान में रखने होते हैं एक क्लास के अंदर Constructor बनाते समय। तो इन पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब हम रेक्टेंगल जो हमारी एक क्लास है इसका एक Constructor बनाएंगे और फिर उसको यूज़ करेंगे। हम ये म्यूटेटर को यूज़ नहीं करेंगे, हम यहाँ यूज़ करेंगे, हम एक Constructor यूज़ करेंगे। तो see you in the next video, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।